तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने चुनाव की घोशना के बाद क्यों अर्विन केजरिवाल जी को गिरफतार किया जैसे कंस को पता था कि भगवान श्री कृष्ण ही आखिर कर उनका इसका नाश करने वाले हैं जैसे रावन को पता था कि भगवान श्री राम ही उसका नाश करने वाले हैं वैसे ही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को पता है कि आखिर कर उनको अगर कोई एक आदमी खतम करेगा कोई एक नेता हराएगा तो वो नेता अर्विन केजरिवाल है एक ऐसा केस जिसमें दो साल की जाच के बाद भी एक रुपया भी प्रोसीड्स ओफ क्राइम आम आदमी पार्टी के किसी नेता से रिकवर नहीं हुआ एक ऐसा केस जिसकी जाच दो साल से चल रही है लेकिन गिरफतारी अर्विन केजरिवाल जी की होती है लोक सभा के चुनाव की घोशना के बाद तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने चुनाव की घोशना के बाद क्यों अर्विंद केजरिवाल जी को गिरफतार किया इसलिए गिरफतार किया क्योंकि आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को पता है कि अगर इस देश में कोई एक नेता है जो उन्हें चैलेंज कर सकता है तो वो नेता अरविंद के जरिवाल है जैसे कंस को पता था कि भगवान श्री कृष्ण ही आखिर कर उनका इसका नाश करने वाले है जैसे रावन को पता था कि भगवान श्री राम ही उसका नाश करने वाले है वैसे ही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को पता है कि आखिर कर उनको अगर कोई एक आदमी खतम करेगा कोई एक नेता हराएगा तो वो नेता अरविंद के जरिवाल है और इसी वजह से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के इसी डर की वजह से वो आज अरविंद के जरिवाल को कुचलना चाते हैं वो अरविंद केजरिवाल को खतम करना चाते हैं कि अरविंद केजरिवाल उनको चैलेंज ना कर सके अरविंद केजरिवाल उनको खतम ना कर सके और यही कारण है कि आज अरविंद केजरिवाल को बिना किसी सुबूत के जूटे आरोपों के साथ एडी ने हिरासत में ले लिय यह दिया है जेल में डाल कि लेकिन में भारतिय जंतापाटि को और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी जी को यह बताना चाहती हूं मैं के आपको यह भरम है के अर्विंद केजली वाल disaster एक एंसान है अर्विंद केजरीवाल सिर्फ एक इंसान नहीं है अर्विंद केजरीवाल एक विचार है और आप एक अर्विंद केजरीवाल को जेल में डाल सकते हो लेकिन उनकी प्रेरना से हजारों अर्विंद केजरीवाल पूरे देश में निकल कर आएंगे अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें